नमस्कार दोस्तों, आज इस वीडियो के अंदर हम स्मॉल लीग और ग्रैंड लीग की टीम बनाएंगे India vs Sri Lanka के बीच होने वाले वर्ल्ड कप के मैच नंबर 33 की। देखो भाइयों, ये वाला मैच खेला जाएगा Wankhede Stadium Mumbai के ग्राउंड के ऊपर और ऐसे में आपके लिए मुंबई की पिच का एक अहम योगदान देखने को मिलेगा, तो वीडियो को पूरा याद से देखिएगा। वहीं अभी तक अगर आपने वीडियो को लाइक नहीं किया है तो प्लीज यार लाइक वाला बटन दबा दो और साथ ही चैनल को भी सब्सक्राइब कर दो। तो दोस्तों ये वाला मैच 2 नवंबर को दोपहर को 2 बजे स्टार्ट होगा। सबसे पहली बात, आपको इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन और पहले कमेंट में हमारे टेलीग्राम का लिंक मिलेगा। या तो वीडियो का डिस्क्रिप्शन चेक कर लो या पहला कमेंट चेक कर लो, वहां पे आपको हमारे टेलीग्राम का लिंक मिलेगा। उस लिंक पे क्लिक करके टेलीग्राम चैनल बिल्कुल फ्री में ज्वाइन कर लीजिएगा, क्योंकि टॉस होने के बाद जो भी सारी अपडेट आएगी ना वो आपको बिल्कुल फ्री में टेलीग्राम पे प्रोवाइड कर दी जाएगी। तो दोस्तों वीडियो की स्टार्टिंग कर लेते हो। सबसे पहले हम देख लेते हैं वानखेड़े के स्टेडियम की Pitch Report क्या रह सकती है। देखो दोस्तों, इस ग्राउंड के ऊपर अब तक 25 वनडे मैचों में से 14 मैच पहले बैटिंग और 11 मैच सेकंड इनिंग के अंदर बैटिंग करने वाली टीम ने जीते हैं। अगर हम स्कोर पैटर्न की बात करें तो 200 से नीचे स्कोर 6 बार बना है, दो सौ दो सौ उनचास के बीच में स्कोर 4 बार बना है, 250 से 299 के बीच में स्कोर 11 बार बना और 300 प्लस स्कोर 4 बार बना है। ये तो होगी पुरानी बात। इस साल वर्ल्ड कप की बात करें तो इस साल वर्ल्ड कप के अंदर इस ग्राउंड के ऊपर 2 मैच खेले गए थे। एक खेला गया था साउथ अफ्रीका और इंग्लैंड के बीच। उस मैच में साउथ अफ्रीका ने पहले बैटिंग करते हुए 399 रन बनाए 7 विकेट पे और इंग्लैंड 170 रन बना के ऑल आउट हो गई और साउथ अफ्रीका ने दो सौ उनतीस रनों से मैच जीता। दोनों इनिंग को मिला के बात करें तो 13 विकेट फास्ट बॉलर और 3 विकेट स्पिनर को मिले। उसके बाद एक मैच खेला गया था साउथ अफ्रीका और बांग्लादेश के बीच। उस मैच में साउथ अफ्रीका ने फिर से पहले बैटिंग की, 382 रन बनाए 5 विकेट पे और बांग्लादेश की टीम 233 रन बना के ऑल आउट हो गई और साउथ अफ्रीका ने एक सौ उनचास रनों से मैच जीता और दोनों इनिंग को मिला के बात करें तो 12 विकेट फास्ट बॉलर और 3 विकेट स्पिनर को मिले। यानी सिंपल सी बात है, पहली इनिंग के अंदर 350 प्लस रन बने हैं इस साल वर्ल्ड कप के 2 मैचों के अंदर, तो काफी हद तक आप एक बैटिंग फ्रेंडली पिच मान के चल सकते हो। दूसरी चीज, स्पिनर को थोड़े से कम विकेट मिले हैं as compare to fast bowler, तो ये भी आप देख ले सकते हो। यानी सिंपल सा सिनेरियो यार, अगर इंडिया पहले बैटिंग करती है तो हाई स्कोरिंग मैच जा सकता है, हमें उस हिसाब से टीम बनानी पड़ेगी। और अगर इंडिया पहले बॉलिंग करती है तो हमें इंडिया के बॉलर पे ज्यादा ट्रस्ट दिखा के उस हिसाब से टीम बनानी पड़ेगी। तो मेनली हमारा टीम बनाने का कंसेप्ट डिपेंड करेगा टॉस होने के बाद कि इंडिया पहले बैटिंग कर रही है या इंडिया पहले बॉलिंग कर रही है। क्योंकि सिंपल सी बात है, अगर इंडिया पहले बैटिंग करती है तो इंडिया का होम ग्राउंड है, हम उम्मीद करेंगे कि इंडिया 300 350 रन बनाए और श्रीलंका को ईजिली आउट कर दे। और अगर इंडिया पहले बॉलिंग करती है तो हम उम्मीद करेंगे कि इंडिया के प्लेयर है वो अच्छी बॉलिंग करे और श्रीलंका को 250 270 के आसपास आउट कर दे और फिर इंडिया इजीली मैच जीत जाए। और उसी कॉन्सेप्ट के ऊपर हम यहाँ पे टीम बनाएंगे। बाकी पिच की बात करें तो बैटिंग फ्रेंडली पिच है, अंडर the light थोड़ी मूवमेंट देखने को मिलती है, यानी जो टीम सेकंड इनिंग के अंदर बैटिंग करती है उसके टॉप ऑर्डर के 1-2 प्लेयर आउट हो सकते हैं। बाकी टॉस होने के बाद जो भी फाइनल Pitch Report आएगी वो मैं आपको टेलीग्राम पे प्रोवाइड कर दूंगा।
अब देखो दोस्तों, हम बात कर लेते हैं लास्ट के दो head to head matches India versus Sri Lanka के। देखो भाइयों, लास्ट दो मैच खेले गए थे एशिया कप के अंदर, जिसमें एक था सुपर फोर का मुकाबला, एक था एशिया कप का फाइनल मैच। सुपर फोर वाले मैच में क्या हुआ था, इंडिया ने पहले बैटिंग की और 213 रन बनाए 10 विकेट पे, और श्रीलंका एक सौ बहत्तर रन बना के ऑल आउट हो गई। इंडिया ने इकतालीस रनों से मैच जीत लिया। अगर हम उस मैच में इंडिया की तरफ से टॉप परफॉर्मर की बात करें ना, तो रोहित शर्मा ने तिरपन रन बनाए, के एल राहुल ने उनतालीस रन बनाए, शुभमन गिल ने उन्नीस रन बनाए, कुलदीप यादव को चार विकेट मिले, जसप्रीत बुमराह को दो विकेट मिले, मोहम्मद सिराज को एक विकेट मिला और हार्दिक पांड्या को एक विकेट मिला। अगर उस मैच के अंदर हम श्रीलंका के टॉप प्लेयर की बात करें तो दुनित वेलालगे ने पांच विकेट लिए और बयालीस रन बनाए, चरित असलांका ने चार विकेट लिए और बाईस रन बनाए और धनंजय डी सिल्वा ने इकतालीस रन बनाए। ये टॉप के परफॉर्मर देखने को मिले थे उस मैच के अंदर, जो एशिया कप का सुपर फोर का मैच इंडिया और श्रीलंका के बीच खेला गया था। लास्ट में हेड टू हेड मैचेस की बात कर रहा हूँ। एक चीज दिखाता हूं आपको, उस मैच के अंदर ये मेरी फैंटेसी की ड्रीम टीम थी, जो कि मेरी रैंक आई थी उसके अंदर दो करोड़ वाले कॉन्टेस्ट में सत्तावन और एक करोड़ कॉन्टेस्ट में उन्नीस, जिसके अंदर मेरी ये टीम थी। मैंने कप्तान वेलालगे को बनाया था, वाइस कप्तान चरित असलांका को लिया था और आपको पता है मैं तीन करोड़ जीत जाता उस मैच के अंदर अगर मेरे पास पथिराना की जगह यहाँ पे जसप्रीत बुमराह होता तो। पथिराना के चार पॉइंट थे, जसप्रीत बुमराह को पैंसठ पॉइंट थे और टॉप जो टॉप रैंकर था ना उसके बारह सौ उनचास पॉइंट थे। अगर मेरे पास जसप्रीत बुमराह होता पथिराना की जगह तो मेरे बारह सौ बावन पॉइंट होते, मैं यहाँ पे दो करोड़ वाला कॉन्टेस्ट भी जीतता और एक करोड़ वाला कॉन्टेस्ट भी जीतता। लेकिन मैंने हाई रिस्क हाई रिवॉर्ड खेला, मैंने यहाँ पे रिस्क बहुत बड़ा लिया था वेलालगे और असलंका को सीवीसी बनाने का। बाकी आप देख सकते हो ये टीम थी। हालांकि अफसोस होता है भाई, एक प्लेयर से रह जाओ ना तो अफसोस होता है। लेकिन आप में से कोई कई बंदे कमेंट करते हैं ना भाई आपकी रैंक कितनी है या हाईएस्ट आप कितने जीते हो, तो इसमें तो तिरपन हजार रुपये आए। जितने मैं ग्रैंड लीग खेलता हूँ, छः सात टीमें लगाता हूँ मैं ग्रैंड लीग के अंदर, ये इतने रुपए से आगे, अब इतने से तो मैं कई महीनों तक खेल सकता हूँ। पर बात वही है ना कि सिंपल सी बात है, अगर यहाँ पे जसप्रीत बुमराह होता तो यहाँ पे सिंपल सी बात है तीन करोड़ आते, अफसोस तो होता ही है ना। तो ये आप देख सकते हो, कई बंदे कमेंट करके पूछते हैं। बाकी मैं आपको अलग अलग मैच की भी दिखा सकता हूँ। पाकिस्तान नीदरलैंड के मैच में मेरी रैंक आई थी, उसके उसके बाद एशिया कप का मैच था अफगानिस्तान पाकिस्तान का, उसके अंदर मेरी रैंक आई थी। अभी रिसेंटली एक मैच और था बांग्लादेश वर्सेस न्यूजीलैंड का, जिसके अंदर डेरल मिचेल और केन विलियमसन ने रन बनाए थे, उसके अंदर मेरी अच्छी रैंक आई थी। तो यहाँ पे मेरी ये हाईएस्ट रैंक आई थी सत्तावन और उन्नीस, देख सकते हो। हाँ, लेकिन एक चीज याद रखना कॉमन सेंस के लिए, यहाँ पे रिस्क लिया था मैंने बहुत बड़ा। यहाँ पे मैं जो ग्रैंड लीग की टीम वीडियो के अंदर देता हूँ ना, वो ऐसे रिस्क लेके देता हूँ। अगर यहाँ पे वेलालगे फ्लॉप होता या असलंका फ्लॉप होता या रोहित सत्तर अस्सी रन बनाता तो ये टीम विनिंग जोन से ही बाहर हो सकती थी, यही टीम विनिंग जोन से बाहर हो सकती थी। ये चीज ध्यान रखना। उसके बाद तो दूसरा एशिया कप का हेड टू हेड मैच था ना, वो हुआ था फाइनल मैच, जिसके अंदर इंडिया ने श्रीलंका को पचास रन पे आउट कर दिया, इंडिया दस विकेट से मैच जीत गई। उस मैच में इंडिया की तरफ से मोहम्मद सिराज ने छह विकेट लिए, हार्दिक पांड्या ने तीन विकेट लिए और जसप्रीत बुमराह को एक विकेट मिला। वहीं उस मैच में अगर हम बात करें बैटिंग की तो ईशान किशन और शुभमन गिल ओपनर आए, दोनों ने तेईस और सत्ताईस रन बना के इंडिया को जितवा दिया था।
यानी हमारे पास दो सिनेरियो आए थे। पहला सिनेरियो ये आया था अगर इंडिया की टीम पहले बैटिंग करे तो उस केस के अंदर हमारे पास ड्रीम टीम के अंदर रोहित, कोहली, ईशान, गिल चार बैटर आए थे इंडिया के और तीन बॉलर, चार ही बॉलर आए थे इंडिया के। श्रीलंका के मात्र तीन ही बैट्समैन आए थे। और अगर इंडिया पहले बॉलिंग कर रही थी तो वहां पे इंडिया के बॉलरों ने डोमिनेट किया और टॉप ऑर्डर के बैट्समैन। बस सिंपल सी चीज़ है, यही मैंने आपको पीछे बताया है कि इंडिया पहले बैटिंग करेगी या पहले बॉलिंग करेगी, वही चीज़ मेन डिसाइडिंग रहेगी हमारे लिए टीम बनाते वक्त। बा-, बाकी ये जो मैंने आपको प्रूफ सा दिखाया, ये तो मैंने आपको वैसे ही दिखाया कि कई बंदे कमेंट करते हैं ना भाई कि तुम्हारी कितनी रैंक आई है, तुम्हारी हाईएस्ट रैंक कितनी है, तो ये है। बाकी मिनी जीएल में तीन हज़ार मेंबर, चार हज़ार मेंबर की जीएल बहुत जीतता हूँ, वो मैं प्रूफ ज़्यादा यहाँ पे आपको शो ऑफ करना भी नहीं चाहता। अब दोस्तों हम बात कर लेते हैं टीम इंडिया की तरफ से आपको क्या Playing XI देखने को मिल सकती है। देखो यार सिंपल सी बात है, टीम इंडिया की तरफ से रोहित शर्मा और शुभमन गिल ओपनर, तीन नंबर पे विराट कोहली, ये तीन प्लेयर हो गए टॉप ऑर्डर के। उसके बाद मिडिल ऑर्डर की बात करें तो श्रेयस अय्यर, के एल राहुल, सूर्य कुमार यादव, रविंद्र जडेजा। और अगर हम बॉलिंग की बात करें तो मोहम्मद सिराज, जसप्रीत बुमराह, कुलदीप यादव, मोहम्मद शमी और रविंद्र जडेजा, ये पांच बॉलिंग ऑप्शन आपको इस मैच में देखने को मिलेंगे। यानी फिक्स सी चीजें, इंडिया के पास पांच बॉलिंग ऑप्शन है, जडेजा, शमी, कुलदीप यादव, जसप्रीत बुमराह और सिराज, जिसमें से जडेजा, शमी, कुलदीप यादव, जसप्रीत बुमराह अच्छा परफॉर्मेंस देते हुए आ रहे हैं। मोहम्मद सिराज का सिलेक्शन थोड़ा कम रहेगा क्योंकि लास्ट के एक दो मैचेस में परफॉर्मेंस नहीं दिया है, लेकिन मोहम्मद सिराज ने श्रीलंका के खिलाफ एक हेड टू हेड मैचेस में छह विकेट भी निकाली और उसका रिकॉर्ड भी काफी अच्छा है। तो ये एक डिफरेंशियल प्लेयर हो गया। बैटिंग की बात करें तो रोहित शर्मा का डिसेंट परफॉर्मेंस है, कोहली का डिसेंट परफॉर्मेंस है, राहुल का डिसेंट परफॉर्मेंस है। उसके बाद अगर इंडिया पहले बैटिंग करे तो सूर्य कुमार यादव का ये होम ग्राउंड है क्योंकि मुंबई इंडियंस की तरफ से खेलता है यादव। उसके बाद अगर हम बात करें तो शुभमन गिल इस मैच में परफॉर्मेंस दे सकता है, अय्यर है, ये दो प्लेयर यहाँ पे डिफरेंशियल, इसमें अय्यर थोड़ा ज्यादा डिफरेंशियल प्लेयर है क्योंकि अय्यर के पास ये आखिरी मौका होगा, अगर इस अय्यर इस मैच में परफॉर्मेंस नहीं दे पाता है और हार्दिक पांड्या टीम में वापस आता है तो ऐसे में टीम अय्यर को निकाल के यहाँ पे के एल राहुल को चार नंबर पे और हार्दिक पांड्या को पांच नंबर पे बैटिंग करने भेज सकती है। बाकी ये आपको इंडिया की तरफ से मोस्ट लाइकली Playing XI देखने को मिलेगी जो मैंने आपको अभी बताई है, जिसके अंदर एक बार फिर से बता दूं, एक तो सिराज है जिसका रिकॉर्ड श्रीलंका के खिलाफ अच्छा है, दूसरा शुभमन गिल, अय्यर और यहाँ पे यादव, ये तीन डिफरेंशियल प्लेयर है। बाकी रोहित कमाल की फॉर्म में, विराट कमाल की फॉर्म में, राहुल भी ठीक परफॉर्म कर रहा है और इंडिया के चार बॉलर ऑलमोस्ट हर मैच में विकेट भी निकाल रहे हैं। तो दोस्तों वीडियो में आगे बढ़े और श्रीलंका की Playing XI देखें और प्लेयरों का रिकॉर्ड देखें, उससे पहले मैं आपको बता दूं कि अभी तक अगर आपने स्पोर्ट्सबाजी ऐप को डाउनलोड नहीं किया तो डाउनलोड कर लीजिए। आपको इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन और पहले कमेंट में लिंक मिलेगा, लिंक पे क्लिक करके डाउनलोड कर सकते हो। स्पोर्ट्सबाजी के ऊपर आप इस मैच में खेल सकते हो दो लाख रुपए की मेगा लीग, वही आपके लिए कमाल का डिपॉजिट ऑफर है। अगर आप फर्स्ट टाइम पांच सौ रुपए डिपॉजिट करते हो और S B mega coupon code use करते हो ना, तो आपको दो लाख रुपए वाली मेगा लीग की एक फ्री एंट्री मिलेगी, यानी उनतालीस रुपए वाली जो मेगा लीग है उसकी एक फ्री एंट्री मिलेगी और पांच सौ आपके वॉलेट में आ जाएंगे, यानी आपको उनतालीस रुपए का फायदा होगा। साथ ही इंडिया और श्रीलंका के मैच में आप स्पोर्ट्सबाजी के ऊपर मात्र दस रुपए में गैजेट लीग खेल सकते हो और अगर आप फर्स्ट रैंक लाते हो तो आप जीत सकते हो आईफोन फोर्टीन।
उसके साथ साथ अगर आप मिनिमम सौ रुपए डिपॉजिट करते हो फर्स्ट टाइम और एस बाजी कूपन कोड यूज करते हो तो आपको एक पचास हजार की बाजीगर लीग के अंदर फ्री एंट्री मिलेगी। तो कमाल की ऐप है, वीडियो के डिस्क्रिप्शन और पहले कमेंट में लिंक है, लिंक पे क्लिक करके डाउनलोड कर लो। साथ ही स्पोर्ट्स बाजी के ऊपर आप स्टैट्स फैंटेसी भी खेल सकते हो और प्लेयर के स्टॉक को ट्रेड भी कर सकते हो, उसके बारे में आपको वीडियो में आगे बताऊंगा। अब दोस्तों हम बात कर लेते हैं श्रीलंका की तरफ से आपको क्या प्लेइंग इलेवन देखने को मिल सकती है। देखो भाई, श्रीलंका की तरफ से सिंपल सी बात है, इनके लिए मस्ट विन मैच है। अगर ये ये वाला मैच जीतते हैं तो इनका जो वर्ल्ड कप का कैंपेन है वो ऑन रहता है। उसके साथ साथ क्या होगा कि इनको ना आगे क्वालिफाई करने के लिए चैंपियंस ट्रॉफी में भी ये वाला मैच जीतना बहुत ज़्यादा जरूरी है। श्रीलंका की तरफ से अगर हम बात करें तो पाथुम निशांका ओपनर होंगे, उनके साथ कुशल परेरा या डीमुथ करुणारत्ने में से कोई एक आएगा। उसके बाद अगर हम बात करें तो तीन नंबर पे कुशल मेंडिस आएगा। ये तीन प्लेयर टॉप ऑर्डर के। मिडिल ऑर्डर की बात करें तो सदीरा समरविक्रमा, चरित असलंका, धनंजय डिसिल्वा, एंजेलो मैथ्यूज तक बैटिंग कर लेते हैं। और बॉलिंग की बात करें तो दिलशान मधुशंका, दुष्मंता चमीरा, कसून रंजीता, महेश तीक्षणा, ये हो गए चार बॉलर। पांचवा बॉलर एंजेलो मैथ्यूज और धनंजय डिसिल्वा में से कोई एक रह सकता है, ये, ये इन दोनों के बीच ओवर स्प्लिट भी हो सकते हैं। अब श्रीलंका की तरफ से दो ऐसे प्लेयर हैं जिनका रिकॉर्ड इंडिया के खिलाफ काफी अच्छा है। एक तो है चरित असलंका, इस प्लेयर का रिकॉर्ड इंडिया के खिलाफ काफी अच्छा है। और दूसरा प्लेयर है दुनित वेलालगे। अगर वेलालगे फिट होता है और खेलता है तो वेलालगे का रिकॉर्ड भी इंडिया के खिलाफ काफी अच्छा आपको देखने को मिल सकता है। बाकी अगर हम बात करें तो निशांका फॉर्म में है, कुशल मेंडिस फॉर्म में है, सदीरा समरविक्रमा फॉर्म में है और दिलशान मधुशंका फॉर्म में। ये चार प्लेयर फॉर्म में है। डिफरेंशियल एक तो एंजेलो मैथ्यूज है, दूसरा चरित असलांका है, तीसरा यहाँ पे दुनित वेलालगे है और चौथा डिफरेंशियल प्लेयर यहाँ पे आपके लिए धनंजय डी सिल्वा निकल के आ सकता है। बाकी हाई चांस है श्रीलंका की तरफ से आपको ये प्लेइंग इलेवन देखने को मिलेगी। अगर कोई भी चेंज होता है तो मैं आपको बाद में टेलीग्राम पे अपडेट कर दूंगा। अब दोस्तों हम बात कर लेते हैं इंडिया और श्रीलंका के हेड टू हेड रिकॉर्ड के बारे में। देखो यार, सिंपल सी बात है, दोनों टीमों ने एक सौ सड़सठ हेड टू हेड मैच खेले जिसमें इंडिया ने अठानवे जीते हैं, श्रीलंका ने सत्तावन जीते हैं। इंडिया का पलड़ा भारी है, ग्यारह मैच नो रिजल्ट रहे हैं और एक मैच टाई हुआ है। तो डेफिनेटली इंडिया का पलड़ा भारी और इंडिया के होम ग्राउंड में मैच हो रही है, वानखेड़े पे मैच है जहाँ पे जसप्रीत बुमराह ने बहुत ज़्यादा क्रिकेट खेली है, रोहित शर्मा ने बहुत ज़्यादा क्रिकेट खेली है, उसके साथ साथ विराट कोहली हो गया, सूर्य कुमार यादव हो गया, इन प्लेयरों ने बहुत ज़्यादा क्रिकेट खेली है वानखेड़े ग्राउंड के ऊपर, तो इनको एडवांटेज है। और इंडिया वैसे भी इस साल वर्ल्ड कप के अंदर कमाल का फोड़ रही है, तो डेफिनेटली इंडिया के फेवर में मैं तो मेरी टीम बनाऊंगा। बाकी एक चीज़ ध्यान रखना, अगर रिस्क वगैरह लो तो आप श्रीलंका के फेवर में बना सकते हो, आपकी चॉइस रहेगी। अब दोस्तों हम बात कर लेते हैं टीम इंडिया के प्लेयरों के रिकॉर्ड के बारे में। सबसे पहले हमारे पास है रोहित शर्मा, राइटी बैट्समैन, ओपनिंग करने आते हैं श्रीलंका के खिलाफ उनचास मैचों में अठारह सौ साठ रन है, छियालीस पॉइंट पांच की एवरेज। अगर हम इस साल वर्ल्ड कप की बात करें तो सतासी, छियालीस, अड़तालीस, छियासी, एक सौ इकतीस, जीरो। पहले मैच में जीरो पे आउट हुए थे, उसके बाद हर मैच के अंदर ड्रीम टीम में आए हैं और एक दो मैचों में तो फैंटेसी के अंदर कप्तान भी बने हैं।
अगर इसका प्लेयर का मैचअप की बात करें तो दिलशान मदुशनाका ने एक बार आउट किया है, कसून रंजीता ने एक बार आउट किया है और दुनित वेलालगे ने एक बार आउट किया है। अब सिंपल सी बात है, मेन खतरा रहता है दिलशान मदुशनाका से अगर इंडिया की टीम सेकेंड इनिंग के अंदर बैटिंग करे तो, क्योंकि अंडर the light इस प्लेयर की बॉल थोड़ी मूव करती है, तो ये एक मेन खतरा है। बाकी Rohit Sharma must pick player है, इंपॉर्टेंट प्लेयर है, ज़्यादातर बंदे सीवीसी भी बनाएंगे। उसके बाद हमारे पास है शुभमन गिल, 77% सिलेक्शन, राइट की बैट्समैन, ओपनिंग करने आता है। श्रीलंका के खिलाफ पांच मैचों में दो सौ तिरपन रन है, तिरसठ पॉइंट दो की एवरेज से। वर्ल्ड कप की बात करें तो नौ छब्बीस तिरपन सोलह, अब तक चार मैच खेले हैं जिसमें एक मैच में तिरपन रन बनाए हैं, बाकी तीन मैचों में फ्लॉप रहा है। दिलशान मदुशनाका से इसको, इसको खतरा रह सकता है। कसून रंजीता ने एक बार आउट किया और दुनित वेलालगे ने एक बार आउट किए। दूसरी सबसे बड़ी चीज, सिलेक्शन थोड़ा कम है, थोड़े कम बंदे ध्यान देंगे। ये प्लेयर आपके लिए ग्रैंड लीग का भी डिफरेंशियल है और आप चाहो तो स्मॉल लीग में भी ट्राई कर सकते हो। उसके बाद हमारे पास इंडिया की तरफ से Virat Kohli, right handed batsman, तीन नंबर बैटिंग करने आता है। श्रीलंका के खिलाफ पचास मैचों में पच्चीस सौ छह रन, बासठ पॉइंट छह की एवरेज से, काफी कमाल की एवरेज है विराट कोहली की श्रीलंका के खिलाफ पचास मैचों के अंदर। उसमें अगर हम वर्ल्ड कप की बात करें तो लास्ट मैच में जीरो, उससे पहले पिचानवे, एक सौ तीन, सोलह, पचपन और पिचासी। वर्ल्ड कप के दो मैचों में फ्लॉप हुआ है, बाकी यहाँ पे चार मैचों के अंदर आउटस्टैंडिंग परफॉर्मेंस है। कासून रंजीता ने एक बार आउट किया, दुनित वेलालगे ने एक बार आउट किया। ये प्लेयर भी मस्ट पिक प्लेयर है, टीम में रखना पड़ेगा। हालांकि दुनित वेलालगे अगर खेलता है लेफ्ट आर्म ऑर्थोडॉक्स स्पिनर तो उससे थोड़ा खतरा रह सकता है। बाकी ये प्लेयर कैप्टनसी वाइस कैप्टनसी का भी एक अच्छा दावेदार है। उसके बाद हमारे पास इंडिया की तरफ से श्रेयस अय्यर, इस प्लेयर का सिलेक्शन आपको थोड़ा कम देखने को मिलेगा। राइट टी बैट्समैन है, चार नंबर बैटिंग करने आता है। श्रीलंका के खिलाफ छह मैचों में दो सौ छप्पन रन है, बयालीस पॉइंट सात की एवरेज से। अगर हम वर्ल्ड कप की बात करें तो एक मैच में तिरपन रन है, एक मैच में तैंतीस रन है, बाकी मैचों में फ्लॉप हुआ है। ये वाला इसके लिए ऑलमोस्ट लास्ट चांस होगा परफॉर्मेंस देने का, तो ऐसे में ये प्लेयर थोड़ा अटेंटिव होकर खेलना चाहिए। अगर हम बात करें तो कसून रंजीता ने एक बार आउट किया, धनंजय डी सिल्वा ने एक बार आउट किया है। ये प्लेयर ग्रैंड लीग का आपके लिए ट्रंप निकल के आ सकता है। तो भाइयों और प्लेयरों का रिकॉर्ड देखें उससे पहले मैं आपको बता दूं कि स्पोर्ट्स बाजी के ऊपर आप खेल सकते हो स्टैट्स फैंटेसी, जिसके अंदर आपको कुछ क्वेश्चन देखने को मिलते हैं और उन क्वेश्चन पे आप ट्रू और फॉल्स में अपने ओपिनियन ट्रेड करके पैसे कमा सकते हो। जैसे यहाँ पे एक क्वेश्चन है कि क्या इंडिया ये मैच जीतेगा श्रीलंका से, ट्रू और फॉल्स का ऑप्शन है। अगर आपको लगता है इंडिया जीतेगा तो आप ट्रू पे ट्रेड करो, अगर आपको लगता है इंडिया नहीं जीतेगा तो आप फॉल्स पे ट्रेड कर सकते हो। लेकिन एक चीज याद रखना, एग्जिट ले लेना जब आपका प्रॉफिट होने लगे। जैसे आप एग्जिट लोगे तो आपका प्रॉफिट कंफर्म हो जाएगा, मैच पूरा होने का वेट मत करना। उसके साथ साथ यहाँ पे एक और क्वेश्चन है स्टेट्स फैंटेसी के अंदर कि जो टीम पहले बैटिंग करेगी क्या वो पचास ओवर में दो सौ इक्यासी से ज्यादा रन बनाएगी या कम रन बनाएगी। देखो सिंपल सी बात है, अगर इंडिया पहले बैटिंग करे तो अबो पे ट्रेड करना, अगर श्रीलंका पहले बैटिंग करे तो बिलो पे भी ट्रेड कर सकते हैं। यहाँ पे भी आप जब प्रॉफिट होने लगे तो याद से एग्जिट ले लीजिएगा।
एक और चीज है, यहाँ पे आपको लाइव मैच के अंदर अलग अलग क्वेश्चन देखने को मिलते हैं जिनके ऊपर आप अपनी ओपिनियन ट्रेड कर सकते हो। जैसे लाइव मैच देख रहे हो, कोई क्वेश्चन दिखा उसके ऊपर आपको लगता है कि ऐसा होगा तो आप ओपिनियन ट्रेड करो, प्रॉफिट हो लो, एग्जिट लो, दूसरे क्वेश्चन पे ट्रेड करो, प्रॉफिट लो, एग्जिट लो, ऐसे में आप लाइव मैच के अंदर अल्टीमेट टाइम स्टेट फैंटेसी खेल सकते हो। उसके साथ साथ यहाँ पे आपको कोई प्लेयर स्टॉक का ऑप्शन देखने को मिलता है जिसके अंदर आप प्लेयर के स्टॉक को लॉन्ग और शॉर्ट कर सकते हो। मान लेते हैं विराट कोहली का प्राइस सत्तर है, अगर आपको लगता है विराट कोहली सत्तर से ज्यादा पॉइंट देगा तो आप इसको लॉन्ग कर सकते हो, अगर आपको लगता है विराट कोहली सत्तर से कम पॉइंट देगा तो आप इसको शॉर्ट कर सकते हो। वहीं आपको यहाँ पे जीएसटी भी नहीं देनी और इस मैच के अंदर अगर आप दस रुपए की गेजर लीग खेलते हो तो आप जीत सकते हो आईफोन फोर्टीन ऑन स्पोर्ट्स बाजी। तो कमाल की ऐप है, वीडियो के डिस्क्रिप्शन और पहले कमेंट में लिंक है, लिंक पे क्लिक करके डाउनलोड कर लो। उसके बाद अगर हम इंडिया की तरफ से बात करें तो हमारे पास है KL Rahul, right handed batsman है, विकेट कीपिंग भी करेगा, पांच नंबर बैटिंग करने आएगा। श्रीलंका के खिलाफ आठ मैचों में दो सौ अट्ठासी रन, इकतालीस पॉइंट एक का एवरेज है। वर्ल्ड कप की बात करें तो लास्ट मैच में उनतालीस, उससे पहले सत्ताईस, उससे पहले चौंतीस, उन्नीस, एक मैच में बैटिंग नहीं आई थी और एक मैच में सतानवे रन। देखो सिंपल सी बात है, अगर विकेट के पीछे दो तीन कैच पकड़ता है और तीस चालीस रन बना के देता है तो ड्रीम टीम में तो आ सकते हैं। अगर इंडिया पहले बैटिंग करती है तो इंपॉर्टेंट है, अगर इंडिया सेकंड बैटिंग करती है ना तो out of the box grand league का वीसी का ऑप्शन बन सकता है। ये मैं आपको लॉजिक थोड़ा आगे बताऊंगा। कसुन रंजीता ने एक बार आउट किया, दुनित वेलालगे ने एक बार आउट किया। उसके बाद हमारे पास है सूर्य कुमार यादव। देखो यादव की बात करें तो राइट हैंडेड बैट्समैन है, फिनिशर का रोल प्ले करेगा। श्रीलंका के खिलाफ चार मैचों में एक सौ अट्ठाईस रन, बयालीस पॉइंट सात की एवरेज है। वर्ल्ड कप के लास्ट मैच में उनचास रन बनाए थे, उससे पहले दो रन बनाए थे। कासुन रंजीता ने एक बार आउट किया है। ये मुंबई के ग्राउंड के ऊपर बहुत खेला हुआ प्लेयर है। इस मैच के अंदर ये दूसरा आपके लिए एक ट्रम्प प्लेयर निकल के आ सकता है। लेकिन एक ही इश्यू है कि थोड़ा बैटिंग नीचे करने आता है। अगर इंडिया मान लेते हैं चेज कर रही है और इंडिया का टॉप ऑर्डर ही मैच जितवा के लेके जाता तो ऐसे में इसकी बैटिंग आएगी या नहीं आएगी उसकी गारंटी नहीं है। लेकिन अगर इंडिया पहले बैटिंग कर रही है तो इसकी बैटिंग आ सकती है। जैसी इनिंग हेनरिच क्लासन ने खेली थी ना इस ग्राउंड के ऊपर, वैसी इनिंग यादव भी खेल सकते हैं। उसके बाद हमारे पास है रविंद्र जडेजा, छियासी percent selection, left handed batsman, left arm orthodox spinner है। श्रीलंका के खिलाफ सत्ताईस मैचों में तीन सौ अड़तालीस रन, अड़तीस पॉइंट सात की एवरेज और सत्ताईस विकेट है। वर्ल्ड कप के ऑलमोस्ट हर मैच में ड्रीम टीम में भी आया है और ये प्लेयर एक दो विकेट निकाल के लेके चला जाता है और अगर बैटिंग आती है तो बैटिंग से भी परफॉर्मेंस दे सकता है। चरित असलंका ने एक बार आउट किया क्योंकि लेफ्टी बैट्समैन है ना तो right arm off break spinner से थोड़ा फंस सकता है। उसके बाद हमारे पास है मोहम्मद शमी। अगर हम शमी की बात करें तो right arm fast medium pacer है। श्रीलंका के खिलाफ पांच मैचों में छह विकेट है, लेकिन वर्ल्ड कप के दो मैचों में नौ विकेट ले जा चुका है। एक मैच में चार विकेट, एक मैच में पांच विकेट। इंपॉर्टेंट कमाल के टच में फॉर्म में चल रहा है। उसके बाद हमारे पास इंडिया की तरफ से Kuldeep Yadav, left arm chinaman spinner है। श्रीलंका के खिलाफ दस मैचों में अठारह विकेट है, यानी एक पॉइंट आठ विकेट पर मैच का एवरेज है। वर्ल्ड कप की बात करूं तो अब तक हर मैच में विकेट निकाले हैं, दो विकेट, दो विकेट, एक विकेट, दो विकेट, एक विकेट, दो विकेट। मेन स्पिनर है, मोस्ट इंपॉर्टेंट प्लेयर है। उसके बाद हमारे पास इंडिया की तरफ से Jasprit Bumrah, right arm fast medium pacer है।
श्रीलंका के खिलाफ 12 मैचों में 25 विकेट यानी 2.1 विकेट पर मैच का एवरेज है। वर्ल्ड कप के हर मैच में विकेट निकाले हैं, एक मैच में तीन विकेट, फिर एक विकेट, फिर दो विकेट, दो विकेट, चार विकेट और दो विकेट, और तीन बार फैंटेसी के अंदर कैप्टन वाइस कैप्टन बनाई है इंडिया की तरफ से। मेन पेसर है, इंपॉर्टेंट है। उसके बाद हमारे पास इंडिया की तरफ से मोहम्मद सिराज। सिराज का सिलेक्शन आपको थोड़ा कम देखने को मिलेगा, right arm fast medium pacer है। श्रीलंका के खिलाफ पांच मैचों में सोलह विकेट है सिराज की, यानी तीन पॉइंट एक विकेट पर मैच का एवरेज है। वर्ल्ड कप की बात करो तो लास्ट मैच में विकेट लेस था, उससे पहले एक विकेट, दो विकेट, दो विकेट, जीरो विकेट, एक विकेट। सिंपल सी बात है, इस प्लेयर का सिलेक्शन कम है तो ये प्लेयर ग्रैंड लीग का ट्रंप है। और यहाँ पे श्रीलंका के खिलाफ पांच मैचों में सोलह विकेट है, जिसमें छह विकेट तो एशिया कप के फाइनल मैच में निकाले थे जब पूरी श्रीलंका की टीम पचास रन बना के आउट हो गई। तो ये यहाँ पे आप थोड़ा फोकस कर सकते हो ग्रैंड लीग के अंदर। उसके बाद देखो दोस्तों, हार्दिक पांड्या अगर खेलेगा तो इंपॉर्टेंट रहेगा। ईशान किशन, अश्विन, शार्दुल में शायद किसी को मौका नहीं मिलेगा, बाकी मौका मिलता तो इनके रिकॉर्ड भी आप यहाँ पे देख सकते हो श्रीलंका के खिलाफ। बाकी ये टीम इंडिया के आपको सारे प्लेयरों का रिकॉर्ड देखने को मिल रहा है, जिसमें से मेरे को सारे इंपॉर्टेंट लग रहे हैं। पांच बॉलर है, जडेजा, मोहम्मद सिराज, मोहम्मद शमी, जसप्रीत बुमराह, कुलदीप यादव। और पांचों के पांचों बॉलर वर्ल्ड कप के अंदर विकेट निकालते हुए आ रहे हैं एक्सेप्ट सिराज। लेकिन सिराज का हेड टू हेड रिकॉर्ड काफी अच्छा श्रीलंका के खिलाफ। उसके बाद बैटर रोहित शर्मा रन बनाते हुए आ रहे हैं। शुभमन गिल ओपनर है तो उसके ऊपर रिस्क लेना थोड़ा बहुत रिस्की हो जाएगा। उसका तीन नंबर पे विराट कोहली आते हैं, पांच नंबर पे राहुल आते हैं, चार नंबर पे अय्यर एक डिफरेंशियल है और इंडिया पहले बैटिंग करे थे सूर्य कुमार यादव डिफरेंशियल है। सिंपल सी बात है, ज्यादा हार्ड नहीं रखेंगे, सिंपल लॉजिक से जाएंगे इस मैच के अंदर। अब देखो दोस्तों, श्रीलंका के प्लेयरों का रिकॉर्ड देख लेते हैं। मैं आपको ऑलरेडी बता दूं कि मैं ये प्लेइंग इलेवन मान के चला हूं जो मैंने आपको ऑलरेडी पीछे बताई थी। अगर हम श्रीलंका की तरफ से बात करें तो पथुम निशांका राइटी बैट्समैन ओपनिंग करने आएगा। भारत के खिलाफ तीन मैचों में अस्सी रन है, छब्बीस पॉइंट सात की एवरेज, मात्र छब्बीस पॉइंट सात की एवरेज है भारत के खिलाफ। वर्ल्ड कप की बात करो तो पहले मैच में फ्लॉप था, उसके बाद हर मैच के अंदर ड्रीम टीम में आया है इकतालीस, इकसठ, चौवन, सत्तर और छियालीस रन बना के। बुमराह ने एक बार आउट किया है, मोहम्मद सिराज ने एक बार आउट किया। उसके बाद हमारे पास है कुशल परेरा, लास्ट वाला मैच नहीं खेला था, इंडिया के खिलाफ सत्रह पॉइंट चार की एवरेज है, लेफ्टी बैट्समैन है। वर्ल्ड कप के अंदर एक मैच में अठहत्तर रन बनाए थे, जसप्रीत बुमराह ने दो बार आउट। उसके बाद हमारे पास है दिमुथ करुणारत्ने। अगर कुशल परेरा बाई चांस ना खेले तो डीमुथ करुणारत्ने खेलेगा, लेफ्टी बैट्समैन है, भारत के खिलाफ छह की एवरेज है। वर्ल्ड कप के अंदर अब तक कोई खास परफॉर्मेंस है नहीं, लास्ट मैच में फ्लॉप था और जसप्रीत बुमराह और सिराज ने एक एक बार आउट किया। उसके बाद हमारे पास है कुशल मेंडिस। अगर हम बात करें तो राइटी बैट्समैन है, विकेट कीपिंग करने आएगा, तीन नंबर का बैट्समैन है, श्रीलंका का कप्तान भी है। इंडिया के खिलाफ ग्यारह मैचों में दो सौ उन्नीस रन, उन्नीस पॉइंट नौ की एवरेज। वर्ल्ड कप की बात करें तो लास्ट मैच में उनतालीस, उससे पहले ग्यारह, ग्यारह, नौ, एक सौ बाईस, छिहत्तर। स्टार्टिंग के दो मैचों में तो था आउटस्टैंडिंग परफॉर्मेंस, उसके बाद हर मैच के अंदर ऑलमोस्ट फ्लॉप ही हो रहा, बस लास्ट मैच में उनतालीस रन बना के ड्रीम टीम में आ गया था। जसप्रीत बुमराह ने दो बार आउट किया, मोहम्मद सिराज ने तीन बार आउट किया और इंडिया के खिलाफ मात्र उन्नीस की एवरेज है। यहाँ पर रिस्क लेना चाहो तो वो भी आपकी मर्जी है। उसके बाद हमारे पास है Sadeera Samarawickrama, right hand batsman है, भारत के खिलाफ तीन मैचों में उनसठ रन है, उन्नीस पॉइंट सात की एवरेज से। वर्ल्ड कप की बात करें तो लास्ट मैच में छत्तीस, उससे पहले पैंसठ, इक्यानवे, आठ, एक सौ आठ, तेईस। देखो एक मैच में फ्लॉप है, बाकी ऑलमोस्ट हर मैच में अच्छा परफॉर्मेंस है। एक मैच में एक सौ आठ रन बनाए थे, एक मैच में इक्यानवे रन बनाए थे, तो फैंटेसी के अंदर सीवीसी भी बना हुआ है एक दो बार। तो ये प्लेयर आपके लिए ट्रम्प रह सकता है ग्रैंड लीग का।
उसके बाद हमारे पास है चरित असलांका, सत्रह percent selection, lefty batsman off break spinner है। इंडिया के खिलाफ आठ मैचों में एक सौ अठासी रन है, तेईस पॉइंट पांच की एवरेज और चार विकेट है। देखो तेईस पॉइंट पांच की एक डिसेंट एवरेज भी और चार विकेट भी है। वर्ल्ड कप की बात करूं तो एक मैच में 79 रन थे, एक मैच में चौवालीस रन थे, एक मैच में बाईस रन और एक मैच में पच्चीस रन, यानी एवरेज परफॉर्मेंस है। यानी सिलेक्शन थोड़ा कम रहेगा तो ग्रैंड लीग का आप डिफरेंशियल प्लेयर मान के चल सकते हो। कुलदीप यादव ने दो बार आउट किया, मोहम्मद सिराज ने एक बार आउट किया। उसके बाद हमारे पास है Dhananjaya de Silva, बारह percent selection, right hand batsman off break bowler है। इंडिया के खिलाफ आठ मैचों में वन सिक्सटी नाइन रन, एक चौबीस पॉइंट एक की एवरेज और चार विकेट है। वर्ल्ड कप के अंदर ऑलमोस्ट हर मैच में फ्लॉप ही रहा है। समी ने एक बार आउट किया, जडेजा ने एक बार आउट किया। देखो यहाँ पे धनंजय डी सिल्वा और चरित असलंका दो ऐसे प्लेयर जिनका रिपोर्ट इंडिया के खिलाफ थोड़ा सा अच्छा है as compare to other Sri Lankan player. ऐसा नहीं कि बहुत अच्छा है, लेकिन अगर हम श्रीलंका के दूसरे प्लेयरों से कंपेयर करें ना तो थोड़ा सा अच्छा है। तो ये दोनों आपके लिए ग्रैंड लीग के ट्रम्प रह सकते हैं। उसके बाद हमारे पास है Angelo Mathews, right hand batsman, right arm medium pacer है। भारत के खिलाफ सैंतीस मैचों में तेरह सौ तिरानवे रन है, तिरपन पॉइंट छह की एवरेज और इकतीस विकेट। देखो भारत के खिलाफ इसकी एवरेज बहुत कमाल की है। अगर हम बात करें वर्ल्ड कप के अंदर तो दो लास्ट मैच के अंदर तेईस रन बनाए थे, उससे पहले वाले मैच में दो विकेट लिए। उसके बाद अगर हम बात करें तो हमारे पास है M Theekshana, right arm off break spinner है। इंडिया के खिलाफ एक मैच में एक विकेट है। वर्ल्ड कप के अंदर अब तक कोई खास परफॉर्मेंस है नहीं। उसके बाद हमारे पास श्रीलंका की तरफ से Dushmantha Chameera, right arm fast medium pacer है। इंडिया के खिलाफ पांच मैचों में दो विकेट है। वर्ल्ड कप के अंदर अब तक कोई खास परफॉर्मेंस है नहीं। उसके बाद हमारे पास है Kasun Rajitha, right arm fast medium pacer है। इंडिया के खिलाफ छह मैचों में आठ विकेट है। वर्ल्ड कप की बात करो तो लास्ट मैच में एक विकेट, उससे पहले दो विकेट, उससे पहले चार विकेट। यानी ये प्लेयर थोड़ा डिफरेंशियल है, पावर प्ले में बॉलिंग करने आएगा, खासकर अगर श्रीलंका की टीम सेकंड इनिंग के अंदर बॉलिंग करे। उसके बाद हमारे पास है Dilshan Madushanka, left arm fast medium pacer है। इंडिया के खिलाफ एक मैच में एक विकेट है। वर्ल्ड कप की बात करें तो एक मैच को छोड़ दो, हर मैच में विकेट निकालनी है। और अगर इंडिया की टीम सेकंड इनिंग के अंदर बैटिंग करती है तो ये प्लेयर थोड़ा डेंजरस भी रह सकता है। अंडर द लाइट स्टार्टिंग में मूवमेंट देखने को मिलती है और ये प्लेयर ऑलमोस्ट पावर प्ले में विकेट निकालता है। तो ऐसे में रोहित और गिल को थोड़ा संभल के खेलना होगा इस प्लेयर को। रोहित और गिल जैसे प्लेयर को ये आउट भी कर सकता है। वो रिस्क लेने की बात आप लेते हो नहीं लेते हो, क्योंकि अल्टीमेटली टीम तो आपको ही बनानी है अपनी। उसके बाद कुछ और प्लेयर है, Dunith Wellalage, left handed batsman, left arm orthodox spinner है। इंडिया के खिलाफ पांच मैचों में पिचासी रन, पांच विकेट है। ये प्लेयर का रिकॉर्ड इंडिया के खिलाफ काफी अच्छा है। ये पांच विकेट एक ही मैच में आए थे, जो था एशिया कप का सुपर फोर का मैच, जिसकी मैंने आपको पीछे मेरी टीम दिखाई थी, जिसके अंदर मेरा एक कप्तान भी था। बाकी हेमंता है और करुणारत्ने है, इनमें शायद कोई खेलेगा नहीं। वेलालगे को मौका दे सकते हैं इनकी टीम, क्योंकि बैटिंग भी कर सकता है और left arm orthodox spin bowler भी है। तो ये आपको श्रीलंका के सारे प्लेयरों का रिकॉर्ड देखने को मिल रहा है। अब दोस्तों हम बात कर लेते हैं टीम और टिप्स की। सबसे पहले मैंने स्पोर्ट्स बाजी की स्मॉल लीग की टीम बनाई। देखो सिंपल सी बात है, विकेट कीपर में कुशल मेंडिस और लोकेश राहुल को लिया, बैटिंग में रोहित शर्मा, विराट कोहली, शुभमन गिल को लिया, ऑलराउंडर में रविंद्र जडेजा और एंजेलो मैथ्यूज को लिया और बॉलिंग में जसप्रीत बुमराह, मोहम्मद शमी, कुलदीप यादव और मोहम्मद सिराज को लिया। मैक्सिमम इंडिया के प्लेयर लिए स्पोर्ट्स बाजी की स्मॉल लीग की टीम के अंदर। अगर हम यहाँ पे कैप्टनसी वाइस कैप्टन की बात करें तो विराट कोहली, रोहित शर्मा, जसप्रीत बुमराह, कुलदीप यादव, शुभमन गिल मेरे लिए सेफ कैप्टनसी के ऑप्शन है। आप इनमें से किसी को भी बना सकते हो अपनी इच्छा अनुसार, चाहे बुमराह को कप्तान बना दो, चाहे कोहली को बना दो, रोहित को बना दो, गिल को बना दो, यही ऐसे कुलदीप यादव को बना दो, तो आप इनको रोटेट कर सकते हो।
वहीं देखो दोस्तों, अभी तक अगर आपने स्पोर्ट्स बाजी ऐप को डाउनलोड नहीं किया तो डाउनलोड कर लो। इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन और पहले कमेंट में लिंक है, लिंक पे क्लिक करके डाउनलोड कर सकते हो। स्पोर्ट्स बाजी के ऊपर आप दो मेंबर, तीन मेंबर, चार मेंबर स्मॉल लीग कम कंपटीशन में खेल के रेगुलर प्रॉफिट कमा सकते हो। वहीं इस मैच के अंदर आप मात्र दस रुपए में गैजेट लीग खेल सकते हो, जिसके अंदर फर्स्ट प्राइज आईफोन 14 है। इसके अंदर भी आपको कंपटीशन कम देखने को मिलेगा। आप ये टीम भी लगा सकते हो, इस टाइप के अपनी अलग अलग कॉम्बिनेशन बना के भी लगा सकते हो। तो वीडियो के डिस्क्रिप्शन और पहले कमेंट में लिंक है, लिंक पे क्लिक करके स्पोर्ट्स बाजी ऐप डाउनलोड कर लो।
अब मैं आपको मेरी मेगा ग्रैंड लीग की टीम दिखाता हूँ। सबसे पहली टीम जो मेरी मेगा ग्रैंड लीग की है ये है अगर इंडिया की टीम पहले बैटिंग। पहले बता रहा हूँ मैं रिस्क लेके चल रहा हूँ इस मैच के अंदर, मैं रिस्क लूँ। विकेट कीपर में मैंने राहुल को लिया, बैटिंग में रोहित शर्मा, शुभमन गिल, विराट कोहली और चरित असलांका को लिया। इंडिया अगर पहले बैटिंग करे। ऑलराउंडर में रविंद्र जडेजा, एंजेलो मैथ्यूज और धनंजय डी सिल्वा को लिया और बॉलिंग के अंदर जसप्रीत बुमराह, कुलदीप यादव और मोहम्मद सिराज को लिया। यहाँ पे मेरे को कंफ्यूजन क्या है, मैंने श्रीलंका के तीन बैटर लिए, अगर मैं चाहूँ तो धनंजय डी सिल्वा की जगह मैं यहाँ पे मोहम्मद शमी लेके बिल्कुल सेफ टीम बना सकता हूँ। आप भी बना सकते हो, धनंजय डी सिल्वा को उठाओ, उसकी जगह मोहम्मद शमी ले लो, बिल्कुल सेफ टीम बन जाएगी आप। लेकिन मैंने थोड़ा रिस्क लिया। और दूसरी चीज़ यहाँ पे एक चीज़ और कर सकते हो, चरित असलांका को उड़ा के सूर्य कुमार यादव ले लो, क्योंकि अगर इंडिया पहले बैटिंग करेगी तो यादव भी कमाल कर सकते हैं ना। लेकिन देखो मैं आपको ये नहीं कह रहा कि आप इंडिया किसी प्लेयर को ड्रॉप, लेकिन इंडिया के ग्यारह के ग्यारह प्लेयर तो ड्रीम टीम में आ नहीं सकते, कम से कम आठ आएंगे, नौ आएंगे, सात आएंगे। उस लॉजिक से आपको बड़े बड़े प्लेयरों पे या छोटे बड़े प्लेयरों पे रिस्क लेना पड़ेगा। वो रिस्क मैं आपको नहीं बताऊंगा, क्योंकि मैं अगर आपको यहाँ पे कुछ बताता हूँ ना तो मैं आपको रिकॉर्ड बताता हूँ। मैं ये नहीं कहता कि आप इसको ड्रॉप कर दो। मैंने एक रिसेंटली एक वीडियो देख रहा था, उसके अंदर एक यूट्यूबर क्विंटन डिकॉक के रिकॉर्ड दिखा रहा था। एक मैच में एक सौ चौहत्तर रन, एक मैच में सौ रन, एक मैच में दो रन, एक मैच में पाँच रन, एक मैच में दस रन, मैं एग्जाम्पल ये बता रहा हूँ, और एक मैच में सौ रन, ऐसा कुछ था। वो पता आपको क्या बता रहा था बंदों को, वो कह रहा था ये दो रन बनाए इसमें जिसने क्विंटन डिकॉक को ड्रॉप किया वो ग्रैंड लीग जीता, ये पांच रन बनाए इसमें जिसने क्विंटन डिकॉक को ड्रॉप किया वो ग्रैंड लीग जीता, और ये दस रन बनाए इसमें जिसने क्विंटन डिकॉक को ड्रॉप किया वो ग्रैंड लीग जीता। तो मतलब वो ऐसा माइंड डाइवर्ट कर रहा था बंदों का कि लो स्कोर जब डिकॉक फ्लॉप हुआ तब बंदे ग्रैंड लीग जीते, लेकिन वो ये बताना भूल गया कि जब क्विंटन डिकॉक ने एक सौ चौहत्तर रन बनाए ना, उसमें जिसने क्विंटन डिकॉक को कप्तान बनाया वो ग्रैंड लीग जीता, जब सौ रन बनाए उसमें डिकॉक ने कप्तान बनाया वो ग्रैंड लीग जीता। वो तो दोनों साइड से पड़ रहा रहता है ना, ऐसा नहीं कि आप एक साइड, हाँ ठीक है भाई डिकॉक का सिलेक्शन नाइन्टी परसेंट है तो आप डिकॉक को ये उम्मीद रखो कि डिकॉक फ्लॉप हो जाए, पर आप उम्मीद ही क्यों करो डिकॉक फ्लॉप हो जाए, आप सोचो ना डिकॉक चले, एक प्लेयर तो आपका फिक्स है जो कैप्टन भी बन सकता है। मतलब मैं आपको एक आइडिया दे रहा हूँ, इसीलिए मैं आपको ये नहीं कह रहा कि आप किसको ड्रॉप करोगे और किसको ड्रॉप नहीं करोगे, वो आपकी अपनी चॉइस रहेगी कंप्लीटली। ये मेरी ग्रैंड लीग की टीम वन है। यहाँ पे कैप्टनसी वाइस कैप्टनसी के सेफ ऑप्शन मैंने आपको ऑलरेडी बता दिए कौन से रह सकते हैं, वो आपको पीछे वाले, लेकिन मैं थोड़ा सा आउट ऑफ द बॉक्स गया हूँ। एंजेलो मैथ्यूज मेरा कैप्टन, चरित असलांका मेरा वाइस कैप्टन। ये मेरी सेम टीम इंस्पायर्ड है जो मेरी एशिया कप की जो टीम थी ना, जो टाउन we rank आई, जो मैंने आपको पीछे बताया था, उस टीम से सेम इंस्पायर्ड टीम बनाई है मैंने, उस टीम को ऑलमोस्ट कॉपी कर, ठीक है। अगर वेलालगे खेलता है तो फिर टीम में देखा जाएगा, लेना नहीं लेना, बाकी सेम उस टाइप की टीम बनाई। अब ये चीज़ देख लेना कि वो टीम उस टाइम सतावनवीं आई थी, लेकिन हो सकता है ये टीम इस मैच के अंदर विनिंग जोन से ही बाहर हो जाए। उसके बाद अगर इंडिया पहले बॉलिंग करे, उस केस के अंदर सिंपल सी है, जसप्रीत बुमराह, मोहम्मद शमी, कुलदीप यादव, मोहम्मद सिराज, चार इंडिया के मेन बॉलर पहले बॉलिंग में। बैटिंग के अंदर अगर हम बात करें तो विराट कोहली, के राहुल और रोहित शर्मा। और उसके बाद अगर हम श्रीलंका की तरफ से बात करें तो कुशल मेंडिस, सदीरा समरविक्रमा, एंजेलो मैथ्यूज और दिलशान मधुशंका है। यहाँ पे सिंपल सी बात है, अगर आपको रिस्क नहीं लेना, मतलब ये तो मैंने थोड़ा लॉजिक लगाया, अगर मान लेते हैं आपको रिस्क नहीं लेना ग्रैंड लीग के अंदर तो दिलशान मधुशंका को उड़ा के और यहाँ पे डायरेक्ट ले लो शुभमन गिल। शुभमन गिल, रोहित शर्मा, विराट कोहली, राहुल इंडिया के टॉप फोर हो गए। उसके बाद बुमराह, शमी, कुलदीप यादव, सिराज इंडिया के चार बॉलर हो गए। उसके बाद मेंडिस और सदीरा समरविक्रमा, एंजेलो मैथ्यूज तीन उनके बैटर हो गए अगर इंडिया पहले बॉलिंग करे। बस बट मैंने थोड़ा रिस्क लिया यहाँ पे, मैंने दिलशान मधुशंका को लिया है। अब आपको पता है इस ग्राउंड के ऊपर अंडर द लाइट थोड़ी बहुत मूवमेंट होती है, मैं तो एक रिस्क ले रहा हूँ छोटा सा कि दिलशान मधुशंका एक दो विकेट ले ले बस पावर प्ले में। कैप्टन विराट कोहली को बना दिया, वाइस कैप्टन से आप चाहो तो के राहुल को दे सकते हो, चाहो तो यहाँ पे श्रेयस अय्यर को मौका देगी उसको दे सकते हो, और अगर बिल्कुल रिस्क लेना हो तो सदीरा समरविक्रमा एक out of the box vice captain रह सकता है, ओनली अगर इंडिया की टीम पहले बॉलिंग करे तो। ठीक है, ये एक ग्रैंड लीग की रिस्क की टीम अगर इंडिया पहले बॉलिंग करे तो, ये ग्रैंड लीग की रिस्क की टीम अगर इंडिया पहले बैटिंग करे। बाकी देखो दोस्तों, इस टीमों में आप अपने लॉजिक लगा सकते हो, एक एक दो दो चेंज कर सकते हो अपनी इच्छा अनुसार। तो ये मेरी तरफ से प्रेडिक्शन थी, उम्मीद करता हूँ वीडियो अच्छी लगी, लाइक कर दो, चैनल को भी सब्सक्राइब कर दो। धन्यवाद।